हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. Prelims बिल्कुल पास आ चुका है दोस्तों। आज हमने सिंपल सी चीज करनी है। यूपीपीसीएस हुआ था पिछले हफ्ते, पांच सवाल मैंने ज्योग्राफी के वहां से लिए हैं। Let's solve them and please test yourself, आपकी प्रिपरेशन कैसी है, राइट right? uh, जितना ज़्यादा स्कोर करेंगे that would indicate कि आपकी रिविजन बहुत अच्छी हुई है। अब एडवांटेज क्या है, अगर बहुत अच्छे मार्क्स आ रहे, रिवीजन बहुत बढ़िया है। अगर कहीं ना कहीं मार्क्स आगे पीछे रह गए तो अगले हफ्ते जो आप ज्योग्राफी की रिवीजन प्लान करेंगे उसको वैसे ही टाइम दे दीजिएगा। So this video will also decide कि आपकी प्रिपरेशन कैसी है। नाउ पहला क्वेश्चन मानसून पे है। क्वेश्चन कहता है कि जब भी साउथ वेस्ट मानसून होता है तमिलनाडु कोस्ट ड्राई रहता है, ये असर्शन है। उसका रीजन क्या दे रहे हैं कि कैटेगोरिकली साउथ वेस्ट मानसून की दोनों ब्रांचेस बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी ब्रांच में कुछ ऐसा स्पेसिफिक हो रहा है जिसकी वजह से तमिलनाडु कोस्ट ड्राई रह रहा है। क्या हो रहा है, ये कह रहे हैं कि तमिलनाडु कोस्ट पैरेलल है साउथ वेस्ट मानसून की बे ऑफ बंगाल ब्रांच के और अरेबियन सी ब्रांच के रेन शैडो एरिया में आता है, इसी वजह से वहां पे बारिशें साउथ वेस्ट मानसून में नहीं होती। तो कुछ सेकंड के लिए आप पॉज कीजिए, वाकई में इसको एक टेस्ट मानिए और यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या बनेगा। दोनों असर्शन भी सही है, रीजनिंग भी सही है और आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन है ए का। मैं आपको अपने कोर्स का एक स्क्रीनशॉट दिखाती हूँ, तो फोटो भी है मेरे पीछे। सो, uh, यहाँ पे हमने कोर्स में भी यही पढ़ा है कि मान लीजिए तमिलनाडु कोस्ट है, अब साउथ वेस्ट मानसून की दो ब्रांचेस आएंगी, एक अरेबियन सी ब्रांच होगी, एक बे ऑफ बंगाल ब्रांच होगी। अब Tamil Nadu coast Bay of Bengal के आप देखिए पैरेलल है, इस वजह से वहां साउथ वेस्ट मानसून में बारिश नहीं होती। अरेबियन सी ब्रांच की बात करें तो अरेबियन सी ब्रांच डायरेक्टली हवाओं को ले जाएगा वेस्टर्न घाट्स पे, वेस्टर्न घाट्स के एक तरफ बारिशें होंगी और यही हवाएं जो वेस्टर्न घाट्स के दूसरी तरफ पहुंचेंगी तो वहां पे मॉइस्चर रहेगा ही नहीं बहुत ज़्यादा शेड करने के लिए, तो वो इसका क्या कहलाता है, रेन शैडो एरिया कहलाता है। तो वही वो कह रहा है कि कैटेगोरिकली इसी रीजन की वजह से तमिलनाडु कोस्ट पे साउथ वेस्ट मानसून में बारिश नहीं होती। जब भी आप रिट्रीटिंग मानसून की बात करोगे उससे यहां पर बारिश होगी, राइट। तो I hope आपने अपनी टेस्टिंग अच्छे से कर ली है। दूसरा क्वेश्चन ट्रिब्यूटरी, कि इनमें से क्या जो है करेक्टली मैच्ड नहीं है ना। ट्रिब्यूटरी बहुत ही ज्यादा फेवरेट टॉपिक है हर स्टेट के जो पीएससी होता है उसका, यूपीएससी में भी बहुत बार ये सवाल पूछा गया है। तो अगर आपने पीवाईक्यू वाला हमारा मैराथन सेशन भी देखा है ज्योग्राफी का, जो you must watch if you haven't seen it, एक हफ्ता रह गया है, that's a very good source to revise your content. तो वहां से भी आपको ये क्वेश्चन आना चाहिए था because इसके कुछ कंपोनेंट्स यूपीएससी में पूछे जा चुके हैं। तो यहाँ पे इनकरेक्ट क्या है, ध्यान दीजिएगा, इनकरेक्ट बताना है, तो आपका इनकरेक्ट हो जाता है प्राणहिता वाला, क्योंकि प्राणहिता एक्चुअली गोदावरी की ट्रिब्यूटरी है, राइट। और बाकी तीन भी आप चेक कर लीजिएगा कि क्या आपको इनके जो ओरिजिन रिवर्स है या सॉरी जिनकी ये ट्रिब्यूटरीज है, क्या आपको मेन रिवर्स पता है, right. Today is absolutely a test. तीसरा question El Nino. El Nino तो बहुत डिटेल में हम कोर्स में पढ़ाते हैं। अब ये बता रहा है कि एल नीनो जो है यहाँ पे ईस्टर्न पैसिफिक में यानी कि पेरुवियन कोस्ट में वार्म वाटर अपीयर होता है, तब एल नीनो होता है। और ये बता रहे हैं यदि वार्म वाटर रहेगा वहां पे तो पेरुवियन कोस्ट में पानी का टेम्परेचर बढ़ेगा और अमाउंट ऑफ फाइटोप्लैंक्टन्स भी जो है बढ़ जाएगा। तो <clears throat> कुछ सेकंड के लिए आप पॉज कीजिए, यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर है ओनली वन। अब मैं आपको बताती हूँ एल नीनो में होता क्या है, ठीक है। एल नीनो में हम सबको पता होना चाहिए इस पॉइंट पे कि पेरुवियन कोस्ट पे होता है वार्म वाटर। वार्म वाटर होगा तो क्या होगा, जिस तरह वार्म वाटर है वहां पे रेनफॉल ज्यादा होती है, क्योंकि वार्म वाटर में लो प्रेशर होने की वजह से हवाएं ऊपर जाती हैं, बारिश करती हैं, रेनफॉल होती है, राइट। और ऑन the contrary अगर एक कोस्ट पे वार्म वाटर है तो दूसरे कोस्ट पे आपका कोल्ड वाटर हो जाता है। तो इसी में जो एक पॉइंट होता है which is very very important कि फाइटोप्लैंक्टन ज्यादा कब होंगे। देखो आपने ना बड़ी सिंपल सा लॉजिक समझना है यहाँ पे, मैंने ना क्लास में समझाई भी है ये चीज कि फाइटोप्लैंक्टन जो होते हैं शैलो वाटर में होते हैं। शैलो वाटर में क्यों होते हैं? Because उनको जो है <clears throat> अपना सर्वाइवल के लिए दो चीज़ों की ज़रूरत है, एक उनको ज़रूरत है सनलाइट की और एक उनको ज़रूरत है न्यूट्रिएंट्स की। अब जितनी ज़्यादा सनलाइट अवेलेबल होगी वो न्यूट्रिएंट्स को उतना ही यूज़ करके सर्वाइवल कर लेंगे। अब कहीं भी कोल्ड वाटर क्यों ज़रूरी होता है, जैसे आप देखिए यहाँ पे अपवेलिंग होके कोल्ड वाटर आ रहा है, कोल्ड वाटर की क्यों ज़रूरत है? क्योंकि यूजुअली जब सनलाइट में ये अपना खाना बनाते हैं न्यूट्रिएंट्स को बहुत जल्दी यूज़ कर लेते हैं, इसीलिए आप कहते हो कि अपवेलिंग में कोल्ड वाटर यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो न्यूट्रिएंट्स को लेके आता है। तो जितने जितने कोल्ड वाटर आएगा, जितना न्यूट्रिएंट्स होंगे, उतना ही ज़्यादा जो है इनका नंबर भी बढ़ता जाएगा। So it's not warm water, it's the cold water that gets the nutrients and उससे फाइटोप्लैंक्टन की मात्रा बढ़ती जाती है, राइट। चलिए इकोनॉमिक ज्योग्राफी की बात करते हैं। कलपक्कम एंड शिवाना समुद्र क्या है, किस लिए इंपॉर्टेंट है? तो कलपक्कम हमने रिसेंटली जो है एक शॉर्ट में भी किया था कि ये जो है कलपक्कम और कुंदाकुलम जो है न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं, तो दोनों ही आपके न्यूक्लियर एनर्जी से जुड़े हुए हैं, रादर कलपक्कम। तो ये दो ऑप्शंस आपके करेक्ट होने चाहिए। अब <clears throat> शिवाना समुद्र किससे जुड़ा हुआ है, थर्मल या हाइडल? अब है तो ये हाइड्रो पावर, बट अगर आपको गेस करना पड़ता है ना तो आप यहाँ क्या सोचते हैं, समुद्र, the moment it's said समुद्र, आप पानी से एसोसिएट कर सकते थे, हाइड्रो पावर की बात कर सकते थे, तो रिस्क आप जरूर ले सकते थे अगर आपको नहीं पता है। So that's how you think कि रिस्क भी हमेशा एजुकेटेड होना चाहिए, एजुकेटेड गेस होना चाहिए क्या होने की प्रोबेबिलिटी है, राइट। नेक्स्ट देखते हैं जी। तो रिसेंटली रैपिड रिविजन हुआ है ना, दो बातें यहाँ पे। पहला, इस पॉइंट पे you should not do something new, but but Saturday Sunday आपका लास्ट जो है पिछला रिवाइज करने के लिए होगा, मंडे से you will do your final revision. अभी भी अगर कोई ऐसा एक भी सब्जेक्ट है जो आपको लगता है वीक है, अगर अभी नहीं किया तो कभी उस पर काम नहीं कर पाओगे, क्योंकि मंडे से फाइनल रिवीजन शुरू हो जाएगा। तो सैटरडे संडे यूज करना है फॉर that particular topic जो आपका वीक है, राइट। आपको कोई और सोर्स पता है उससे कर लीजिए, नहीं तो अगर स्लीपी के रैपिड रिवीजन से जुड़ेंगे तो बहुत ही बढ़िया अटेम्प्ट जाएगा आपका उस वाले सब्जेक्ट में। देखिए रैपिड रिवीजन का पता है पर्पस क्या है, आपका अटेम्प्ट बढ़ाना। तो मान लीजिए कोई सब्जेक्ट में आपको लगता है आप 10 से 3 ही अटेम्प्ट कर पाते, मैं आपको गारंटी देती हूँ रैपिड रिविजन के बाद आपका नंबर ऑफ अटेम्प्ट बहुत बढ़ जाएगा, राइट। तो इसीलिए अभी भी अगर आपका कोई सब्जेक्ट वीक है, आप सैटरडे संडे आखिरी उस पर यूटिलाइज करें, उस कोर्स से जरूर जुड़ें। अगर आपको लग रहा है रिवीजन बहुत अच्छी है, you don't want to buy anything, it's perfectly all right. Option देना हमारा काम है, अपनी समझदारी से आपने कोर्सेज से जुड़ना है। हाँ, बट एक चीज, आप कूपन कोड में मेरा नाम यूज कर सकते हैं, स्पेलिंग देख लीजिएगा, आपको जरूर फीस में जो है आपको रियायत मिलेगी, राइट। चलिए last question, something to learn as well. Russia Ukraine conflict बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा है, तो क्वेश्चन पूछा गया है यूक्रेन का लार्जेस्ट कोल प्रोड्यूसिंग सेंटर कौन सा है, तो ये आप याद कर लीजिएगा, राइट। तो this is your answer, Donetsk जो है आपका, uh, यूक्रेन का लार्जेस्ट कोल प्रोड्यूसिंग रीजन जो है रहता है, राइट। तो कुछ नया सीखा है हमने आई होप, और इनको आप याद रखिएगा दोस्तों, क्योंकि हमें नहीं पता फाइनल पेपर में क्या पूछा जाएगा। Anything that you can learn is, is, is the best practice for your final exam. तो I hope, I hope आपकी तैयारी अच्छी चल रही है। I hope you've scored well on these, uh, 5 questions. Uh, if you have very good, if you haven't, अभी भी टाइम है, we can work on that, right? तो I think that's, that's all for the day. And before I leave, मैं हमेशा कहती हूँ कि sociology, PSIR, GS, any courses that you want to get associated with, आप ज़रूर इस कोड को यूज़ करें। Uh, कोशिश हम यही करेंगे कि कोर्स में आपको कुछ ना कुछ फी में जो है रियायत दी जाए, राइट। तो that's all from our end. All the best दोस्तों, all the very best, bye bye.